असलाव अलेकूम आप सब करस्त अगबाले हमारे की चलिए आज जो हम डिश बनाने जा रहे हैं उसका नाम ही चिकन बहारा इसके लिए जो इंग्रीडियन चाहिए वो है इसके लिए चाहिए एक किलो चिकन फिर दो कप फेटा हुआ दही एक कप उबले प्यास का पेस्ट तीन चम्मच अद्रक लैसुन का पेस्ट दो चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट एक कप काजू का पेस्ट नमक केस्ट के हिसाब से धनिया पौडर दो चमच, लाल मिर्च पौडर एक चमच, जीरा पौडर एक चमच, गरम मसाला एक चमच दालचीनी एक, हरी लाची पांच, लॉंग पांच, जीरा एक चमच थोड़ा सकटा हुआ धनिया और नीबू करस एक कप तेल एक बाउल में चिकन ले, उसमें फिटा हुआ दही डाले अद्रक लैसुन का पेस डाले, हरी मिर्च का पेस डाले खाजू का पेस डाले, मिर्चा डाले, लाल मिच पौडर, धनिया पौडर, गरम मसाला पौडर, सीरा पौडर, नमक थोड़ा सा डाले थोड़ी कटी धनिया और नीबू का रस उसको अच्छी तरह से मिक्स कर दें मैंने चम्मच से उसको मिक्स किया है आप चाहें तो उसको हाथ से अच्छी तरह से मिला लें जिसमें सारे मसाले उसमें मिल जाएं और 30 मिनट के लिए उसको ढखके रूम टंपरेचर पर रख दें गैस ओन करें एक पॉट में तेल डालें तेल गरम होने पर जीरा एड़ करें इलाची डालें हरी इलाची लॉम डालचीनी डालकर प्यास का पेस्ट डालें और प्यास के पेस्ट को अच्छी तरह से भून लें जब पोडें ड्राउन थोड़ा सा हो जाए फ्यास का पेस्ट ड्राउन खोने तक भूनें फिर उसमें लाल मिर्च डालें धन्या पॉडर डालें गरम मसाला डालें विधी नोदेख हो अदोा नमग दालें और इन सब मसालों को आपस में भून ले जब सारे मसाले आपस में भून जाएं अच्छी तरह से चलाते रहें जब मसाले भून जाएं अच्छे से फिर उसमें अधरक लैसून का पेस डालें और उसको पांच मिनट तक की भून ले फिर उसमें थोड़ा पानी एड़ करें और मसालों को लगातार चलाते रहें, ताकि मसाले नीचे लगे नहीं, मसाले थोड़ा भूनने के बाद तेल उपर आए, तब उसमें चिकन, मरिनेट किया हुआ चिकन डालें, चिकन को डालने के बाद उसको उसमें से चलाते रहें, भूनते रहें, फिर उसमें हरी धनिया डालें और हरी धनिया डाल कर उसको लगतार चलाते रहें और उसको ढखकन ढखके 15 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ने 15 मिनट बाद ढखकन को खोल ले और चबमच से उसको एक दो चबमच चलाते रहें इस तरह से हमारा चिकन बहारा रेडी हो गया सर्फ करने के लिए अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करना न भूले